हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज हम चेप्टर नमबर टू पैरलर लाइन्स एंड ट्रांसवर्सल क्लास 8 मैस की बात करेंगे इसमें हम कुछ टॉपिक्स को डिसकस करेंगे फिल्ड प्रैक्टिसेस कोश्चन करेंगे तो हमारा फिर्स पॉइंट है पैरलर लाइन्स इसको रिटेन ऐसे किया जता है यह डिनोट करने का सिम्बॉल है तो यह हमारा फिर्स कॉंसेप्ट है ऑर पैरलर लाइन्स इसकेंड है ट्रांसवर्सल २ इन दर एट ज्विघर लाइन्स इन्टो इसाशनेंगे गया एंसर राइनड यह एग एसे नियों पॉइंट्सला उन्हारे 5000 पॉंस्टिस्ट्टे इं 7 यह और प्योंट पर ल लाइन इंट्रेक्ट कर रहा है मीश्य कट कर रहा है तो इससे हम मात आंक ट्रान्सवसल लाइन करेंगे इफ आलाइन इंटसेग्ट कांद मजैं हो और ट्रांसवसल आपक कोई लाइन अगर गोड इनी अदर टू- pourquoi टू पॉंट्स पर fed कट करता है खुरुँस लाइन को हम ट्रांसवरसल लाइन- बोलेंगे यह विद्द लाइन के लिए मिस्व इस लाइन को जो l उस वह कट कर रहा है डू- यह प्र टू-डिस्टिंघ पॉंट दो अलग-अलग points पर तो इसलिए हम l तो यहां पर transversal line बोलेंगे in दोनों Lines के लिए अब by angles made byуля transversal म Please, the topic में हम पढ़ेंगे transversal line की वज़े से जो इंगल made होते हैं वो कौन कौन से angle होते हैं, खुटन से types होते हैं उस पर कश्य कोश्यन होंगे इस चेप्टर में हम यही पढ़ने वाले हैं तो हमारा फॉर्स्ट कोश्यन है कर्रस्पोंडिंग एंगल इप दा आम्स ऑन दा ट्रांस्वर्शल ओफ पियर ओफ एंगल्स और इन दा सेम डिरेक्शन एंड अद अधर आम्स और ऑन तो कर्सपॉंडिंग इंगल्स क्या होता है कैसे समझेंग इसको फिगर में हमस्भाइव हैं यह हमारा फिगर है थो गै causing लाइन चिन्ग कश्या बंता हैं वह हम लोग देखने वाले हैं तो कर्लिक देखर सो बनता है तस वाले लाइन्स के ये वाला इंगल और ये इंगल को हम पेर्स और करस्पॉंडिंग इंगल बोलते हैं से मैजरेटी इस साइड वाला भी इस इंगल को इस इंगल को हम करस्पॉंडिंग इंगल बोलते हैं से मैजरेटी अगर यहां पर इंगल बने वही इंगल यहां भी बने तो उसको भी हम corresponding angle बोलते हैं, pairs बोलते हैं, यहां पे जो angle बन रहा है और यहां पे जो angle बन रहा है, उसको भी हम corresponding angle बोलेंगे, आगे हम पढ़ेंगे parallel lines की property तो उसमें हम देखेंगे कैसे corresponding angle equal होते हैं, अभी तक के लिए समझें कि corresponding angle means यहां पे जो angle बन रहा है और वो जो यहा हमारा इंटेरियर एंगल इंटेरियर एंगल मिन्स जो इंसाइड दे लाइन बनते हैं उनको हम इंटेरियर एंगल बोलते हैं मतलब जो लाइन्स हैं उनके इंसाइड अंदर साइड इंसाइड में बनते हैं उन्हें हम पेयर आफ इंटेरियर एंगल मिन्स ये इंगल इंगल इसका पेयर है सेम इस साइड भी यह इंगल्स को हम इंटेरियर इंगल्स बोलते हैं आगे हम देखेंगे इन पर कोश्चन्स जो दिये गए हैं सॉल किये गए एक्जांपल्स वह भी कैसे हैं उसके उपर भी डिसकेशन करेंगे लास्ट है हमारा अल्टर्नेटिंग इंगल्स अल्टर्नेट इंगल्स यहां पर एल ट्रांस्वर्शल है एम एन लाइन्स है अल्टर्नेट इंगल्स मिन्स जो इंगल्स यहां पर बनते हैं और सेम यहां पर बनते हैं जो इंगल्स यहां पर बनते हैं यहां पर बनते हैं इसको एक्स्टेरियर एंगल बोलते इंगल में टू टाइपस के होते हैं इंटेरियर के बात करें तो यह से इंगल यह में अंगल का इंगल अमारे alternate angle interior होगा same as it is यहाँ वाला जो angle रहेगा हो और यह angle का pair जो रहेगा हो alternate angle का interior वाला होगा तो इसके उपर कैसे questions रहेंगी यह discuss करते हैं pair of corresponding angles in the given figure यह figure है इसमें हमारा corresponding angle कौन सा यह दिखना है तो यहाँ पे दिया गया है angle amp and angle mnr यह हमारा answer है तो इसमें देखते हैं angle amp means यह angle and angle mnr angle mnr means जैसे मैंने आपको बता था इस side वाला हमारा होता है corresponding same as it is same as it is इस side वाला इस side वाला same as it is इस side और इस side तो वही हमें example में लिखना है जो हमारा answer है solution है angle p mn and angle rnt angle am q and angle mns angle q mn and angle s and t तो यह सारे हमारे corresponding angles के जो pair इसमें बन रहे हैं figure में वो दिये गए है same as it is अगर interior angles की भी बात करें तो interior means जो inside the lines होते हैं lines के जो inside होते हैं angle p mn and angle mn r यह वाला angle और same as it is यह वाला angle हमारा वो है interior angle वो ही दिया हुआ है angle p mn and angle mn r same is side भी बन रहे हमारा q mn mns तो हमारा second वाला भी यह दिया है angle q mn and angle mns तो आप खुझ से भी try कर सकते हैं ऐसा दूसरा example लेके कि उसमें interior angle और corresponding angles हम बना के देख सकते हैं third है हमारा alternate angle की बात करें alternate angle का example तो alternate angles का two types के होते हैं जैसे मैंने बता था है interior alternate angles exterior alternate angles जो angles at the inner side of lines जो lines के inner side में होते हैं उनको interior बोलते हैं जो outer side में होते हैं उनको exterior alternate angles बोलते हैं तो inside कौन से हैं इसमें means PMN and MNS means यह वाला यहां पर जो angle बनेगा और जो यहां वाला तो वो pair हमारा होगा interior तो यहां पर दिया हुआ है angle PMN and angle MNS same second वाला भी QMN and angle R यान यम means जो यहां पर angle बनेगा QMN and MNR यह side opposite opposite होता है means उपर का इस side लिए तो नीचे का इस side वाला हमारा angle बनेगा यह होग है हमारा interior exterior का बात करें इस side वाला जो रहेगा उपर का angle तो नीचे का इस side का में लेना पड़ेगा इस side वाला रहेगा तो इस side वाला रहेगा यह हो गया हमारा exterior इसका अंसर angle AMP angle AMP तो end उसका pair जो बनेगा है angle S and T या TNS भी बोल सकते हैं जैसा अब यह आप चाहिए angle का नाम किसी side भी ले सकते हैं बस angle जो बन रहा है उसका नाम बीच में आना चाहिए मिडल में सेकेंड है एंगल AMQ एंगल AMQ उसका पेर जो बन रहा है angle R याण T या T यान आर ऐसा हमारा alternate angle अब हम practice set की बात करें तो प्रैक्टिस सेट 2.1 तो फर्स्ट क्वेशन है इन दा एड्ज्वाइनिंग फिगर इच एंगल इस स्वेन बाइल लेटर फिल इन दा बॉक्स इस विद्ध हेल्प आफ फिगर इसका हमें पेर बनाना है तो फर्स्ट हमारा स्वेर्प पाफ कर्स्पोंडिंग सें great interior alternate angles तो sunshine हम जानते हैं कैसा रहता है जिसके Granth by I यह बनेगा यहां बनीगा तो क्यों है तो इसका बिन एक्स बनेगा तो यहां पर क्यों सा हमारा सुनक्त को यह इक्स क्याथ कइनल एकस P की बात करें तो angle P का angle P इस साइड वाला है तो उसका pair में W आएगा तो angle W angle W angle R की बात करें तो angle R इस साइड है तो इसका जो corresponding angle बनेगा वो Y बनेगा तो angle Y यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूं angle S की बात करें तो S हमारे यहाँ पर है उसका corresponding नीचे साइड जाएगा exterior में तो angle Z ऐसा हमारा corresponding इंटेरियर alternate angles की बात है interior मतलब जो inside बनेगा lines के तो यहाँ पर angle Yes Yes इस साइड है तो उसका opposite side में यक्स बाला बनेगा नीचे साइड में यह साइड है तो उसके नीचे साइड में जो रहेगा वह इंगल उसका interior alternate तो यहाँ पर यहाँ यहाँ पर इंगल एक्स आएगा the angles so when in the figure and write the following pair of angles यह figure को observe करके हमें answer देना है जो हमारे following pairs बनेंगे different different angles तो हमारा first question है interior alternate angles तो इनके pairs को लिखना है यह हमारा two lines है और यह हमारा transversal line है तो यहाँ पर interior alternate angles की बात क्या है means जो inside रहेंगे alternate angles तो यहाँ पर angle जो C बन रहा है उसका pair बनेगा angle E means अगर इसको rotate करके देखे हम लो तो यह हमारा two lines हो गया और यह transversal line ऐसे ही similar है यहाँ पर जो angle बनता है वो same यहाँ पर बनता है इन दोनों को pair of interior alternate angles बोलते हैं इंगल C और इंगल E यह pair बनेगा इंगल B और इंगल H तो हम इसको लीग देते हैं इंटेरियर अल्टरनेट इंगल यहाँ पर हमारा इंगल C और इंगल इंगल E यह first बनेगा second हमारा बनेगा इंगल B और इंगल यह तो यह हमारा इंटेरियर अल्टरनेट इंगल की बात तुई थी इसलिए इंसाइड जो लाइन के इंसाइड में होते हैं वही अल्टरनेट इंगल लिखने हैं यह हमारा यह complete हुआ first question second question की बात करें तो second question है हमारा corresponding इंगल corresponding इंगल corresponding इंगल तो यहां पर जितने pairs बनेगे corresponding इंगल के वह हमें लिखना है तो corresponding इंगल की बात करें अगर हम इसको rotate करके देखते हैं अच्छे से यह हमारा two lines मैंस और यह में और यह Trans generation है तो corresponding means जो यहां पर बनेगा उसे यहां पर यह दोनों पर को कर्रश्पांडिंग जो यह रहेगा एंगल जो हम कर्रस्पांडींग डीग इस द्टो इंगल यहां बनेगा यह यह एंगल और यह इंगल को भी corresponding इंगल का प्लेंग है जो एंगल यहां बन रहा है और जो एंगल यहां बन रहा है यह टू लाइन्स के बीच में वह भी corresponding अंदिंग अंगल होगी तुसको उसको हमारे जो जो पेर बन रहा है तो हमार फिरस्ट पैर पन रहा हैं इंगल इ और इंगल अज़ एच थर थड़ेर हमारा बन रहा है एंगल को थी एंगल जी मतलब Means यहां जो बन रहा हो यहां जो यह यहां बन रहा है और जो बन रहा हो ब्हुंद भी पेर हों गये तो इंगल सीइ एन्ड एंगल जी हमारा 30 मेरं फोर्थ एंगल B सेम जैसे यहां बन रहा है यहां भी बने गए इंगल B and एंगल F तो एंगल B and एंगल यह हमारा corresponding angles के सारे pairs हो गए थर्ड question है हमारा interior एंगल ऐख थर्ड question है हमारा interior एंगल इंटेरियर एंगल मिस्क्या होता है जो inside the lines बने जो हमारे two lines है वह inside जो एंगल बन रहे हैं उनके pairs को लिखना है तो हमारा यह two lines है उसके inside में जो एंगल बन रहे है तो मिस्स यह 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 पीर यह और यह पीर तो लिख देते हैं कि फर्स्ट हमारा बनेगा इंगल सी एंद इंगल है है इंट है कि इसकेंड अमारा प्रेट गार्ट पार्थ हो गया है है इंगल दी एंड एंड एंगल ये तो यह हमारा प्रेक्टिस सेट 2.1 कम्प्लीट हो गया प्रेक्टिस से 2.2 के लिए नेक्स वीडियो होने उसमें हम अच्छे से और एक्स्प्लेइन करेंगे पैरलर लाइन्स एंड ट्रांसवर्सल की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं उसमें हम कि आप वीडियो को देख सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका धेन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें